नमस्कार, मैं हूं वंदना। मेरे साथ स्टूडियो में है dr joginder tyger। Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर साहब, आजकल ग्रीन टी बहुत ज़्यादा चलन में है, कहते हैं इससे मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग होता है, तो क्या ये सही है?
देखिए, जो टी है अगर उसे हम लेते हैं वो फ़ायदा तो करती है, मगर ग्रीन टी और ब्लैक टी इसके चक्कर में लोगों को उलझाया हुआ है। ग्रीन टी और ब्लैक टी एक ही होती है, ठीक है।
जी।
ये कमेलिया जिसे पेड़ कहते हैं, ये जॉर्ज जोसेफ कमेलिया एक मिशनरी जो क्रिश्चियन आदमी इंडिया में आया था, उसने इसका इंडोनेशिया और दूसरे कंट्री में भी घूमता रहा। वो सतारहवीं सेंचुरी की बात है। उसमें उसने इसका नाम, चाय का नाम कमेलिया ट्री उसके नाम से रख दिया। वो नेचुरल हर्बलिस्ट था, पैंतालीस साल की उम्र में उसका देहांत हो गया था। ये जो चाय के पेड़ को कमेलिया कहते हैं, ये कमेलिया से ही ग्रीन टी बनती है, उसी से ब्लैक टी बनती है। ये मेटाबॉलिज्म को दोनों ही ठीक रखती हैं। शर्त ये है कि इसमें चीनी ना डाली जाए, अगर चीनी डालती हैं तो गड़बड़ करती है।
जी, मतलब कहने का ये है कि शुगर का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। डॉक्टर साहब, ग्रीन टी और ब्लैक टी में क्या डिफरेंस है?
हाँ, ये बहुत अच्छी बात है। बेसिकली ग्रीन टी ऐसा होता है जब प्लांट्स से हम लोग, कोई भी आदमी, हम जहाँ हार्वेस्टिंग भी करते हैं, जब वो लोग प्लांट्स से, कमेलिया प्लांट्स से उसके लीफ को काटते हैं, काट कर डायरेक्ट उसको जहाँ सुखाते हैं, जब मशीनरी से उसको सूखा करते हैं, उसको डायरेक्ट मार्केट में बेचते हैं, उसको ग्रीन टी कहते हैं। जो ब्लैक टी क्या होती है, जब ग्रीन टी को काट लेते हैं लीव्स को, उसके बाद उसमें नेचुरल एंजाइम होते हैं, उन एंजाइम्स को वो और बढ़ाते हैं, बढ़ावा देते हैं, उससे एंजाइम बढ़ जाते हैं, जिससे वो जो चाय है उसका रंग ब्लैक हो जाता है। वो चाय ग्रीन टी से कई गुना फ़ायदेमंद होती है। और लोगों को दरअसल मार्केटिंग के चक्कर में ग्रीन टी में टीवी लगा हुआ है, मीडिया है, ये लोगों का कोई अपना ग्राउंड रियलिटी का इनको पता नहीं है। ये इन्फॉर्मेटिव लोग हैं, सारी एजुकेशन यही काम कर रही है, इन्फॉर्मेशन उठाती है, इन्फॉर्मेशन पास कर रही है। डॉक्टर भी यही काम कर रहे हैं। ग्रीन टी दरअसल महंगी बेचने के चक्कर में ग्रीन टी की एडवर्टाइजमेंट हो रही है, उसके मुकाबलन हालांकि ब्लैक टी ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि उसमें एंजाइम ज़्यादा होते हैं।
डॉक्टर साहब का कहना है कि जो ब्लैक टी है वो ज़्यादा अच्छी होती है, उसमें एंजाइम्स ज़्यादा होते हैं। डॉक्टर साहब, जो ग्रीन टी है उसका एड जो हम देखते हैं अक्सर टीवी पर, वो उसमें ये होता है कि बीपी आपका जो है वो कम करेगी ग्रीन टी, आपका कोलेस्ट्रॉल कम कर देती है, हार्ट की प्रॉब्लम नहीं होती है, आपका मोटापा कम हो जाता है ग्रीन टी पीने से, तो क्या ये सही है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जो ब्लैक टी के मुकाबले में ग्रीन टी में जो खूबी बताते हैं, कोई कोई खूबी उससे ज़्यादा नहीं है।
इवन ब्लैक टी में ज़्यादा है, क्योंकि ब्लैक टी का में एक क्वालिटी है जो विटामिन के है वो विटा ब्लैक टी में ज़्यादा होता है। दूसरा, ब्लैक टी जो है शुगर को ज़्यादा कंट्रोल करती है ग्रीन टी के मुकाबले में। और ग्रीन टी को अगर रात को आप पी लें तो नींद डिस्टर्ब होती है, अगर ब्लैक टी को पीती है नींद कम डिस्टर्ब होती है। ये दरअसल बात क्या है, हम लोग जो माइंड का यूज़ करते हैं, माइंड को बहुत जल्दी कंडीशनिंग किया जा सकता है, माइंड को बहुत जल्दी फीड किया जा सकता है। माइंड एडवर्टाइजमेंट की वजह से और सो कॉल्ड एजुकेटेड लोगों की वजह से और सो कॉल्ड सोने सोने एक्टर और एक्ट्रेसों की वजह से और सो कॉल्ड डॉक्टरों की वजह से जब वो बोलते हैं, हम लोग माइंड में वो बात को फंसा लेते हैं। वो फंसाने की वजह से हमारा मेटाबॉलिज्म भी वैसे बन जाता है, हम सोचने भी वैसे लगते हैं, ऐसे लग रहा है कि वो चीज़ हमें वही काम कर रही है जो ये बता रहे हैं। दरअसल ऐसा नहीं है। ग्रीन टी और ब्लैक टी में कोई फ़र्क नहीं है, एक ही पेड़ के ये पत्ते हैं, मगर ब्लैक टी में नेचुरल एंजाइम उसके कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए ब्लैक टी बहुत ही अच्छी है।
हर्बल टी और ग्रीन टी में क्या डिफरेंस है?
देखिए, हर्बल का मतलब होता है वेजिटेशन, ग्रीन टी भी हर्बल है।
जी।
हम बेसिकली हमारे चक्कर चक्कर क्या है हमारे, हम भाषा के से ही लोगों को उलझा रहे हैं। जैसे कैसे कहते हैं आज आजकल ऑर्गेनिक खेती करो, मैं लोगों को पूछता हूँ भाई देसी खेती तो हम पहले ही कर रहे हैं, हम ये क्यों नहीं कहते कि देसी खेती को ऑर्गेनिक कह रहे हो आप, हम तो कर रहे हैं। ये भाषा का चक्कर है और कुछ नहीं है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है कि ये करती है वो करती है, सब भाषा के चक्कर से उसको घुमा घुमा कर और भाषा की टर्मिनोलॉजी को यूज़ करके लोगों को हम गुमराह करते हैं। ये मार्केटिंग ट्रेंड है, ग्रीन टी नहीं है।
जी।
इसका कोई ब्लैक टी के मुकाबले में कोई ज़्यादा यूजेज नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर हम ब्लैक टी को थोड़ी मात्रा में डालकर लेते हैं तो ये एसिडिटी को कम करती है, अगर ज़्यादा में लेंगे तो एसिडिटी बढ़ाएगी।
जी। जी।
इसलिए चाय को जब भी पीना है उसको कम मात्रा में डालना है। जैसे एक कप के लिए रिकमेंडेशन ये है कि टी स्पून का वन थर्ड डाला जाए, क्योंकि अगर तीन चार बार आप पीते हैं, अगर आप टी को एक दो बार पीते हैं तो टी कभी भी एक टी स्पून फुल से ज़्यादा पूरे दिन में यूज़ ना की जाए।
जी।
टी का तो फ़ायदा है। अगर आप ग्रीन टी को भी आप इससे ज़्यादा यूज़ करेंगे तो ये एसिडिटी भी बढ़ाएगी, मेटाबॉलिज्म को भी ख़राब करेगी, इंडाइजेशन भी क्रिएट करेगी और आपके पेशाब में स्मेल भी आएगी।
डॉक्टर साहब, ग्रीन टी पीने के फ़ायदे जैसे आपने बताया कि इसको लिमिटेड मात्रा में अगर आप पिएंगे तो फ़ायदा होगा वरना नहीं होगा। ऐसे ही ब्लैक टी को भी लिमिटेड मात्रा में आप पिएंगे तो फ़ायदा होगा वरना नहीं होगा। इसमें आपने कहा कि शुगर नहीं डालना चाहिए, तो शुगर की जगह हमें क्या चीज़ इसमें डालनी चाहिए?
देखिए, शुगर की जगह हमारे पास वैसे तो टी बेसिकली अपने आप में हर्बल है, ठीक है नहीं, जितनी वेजिटेशन है हमारे पास वो हर्बल ही होती है। वेजिटेशन को ही हर्बल कहते हैं। जो हर्बल टी की लोग बातें करते हैं वो आपको पहले का भाषा का चक्कर करते हैं, उसमें भी आप क्या करते हैं, टी में थोड़ा सा तुलसी डाल दिया, जहाँ टी में थोड़ा जैस्मिन फ्लावर डाल दिया, जहाँ टी में लेमन ग्रास का वो डाल दिया, अलग अलग चीज़ें हैं।
ठीक है जी।
जब टी में हम वो डाल देते हैं, हम कहते हैं ये टी इस पे बेस्ड है। उसमें क्या होता है कि अगर ग्रीन टी का रेट मार्केट में लगभग जब आप जहाँ से बाग हैं टी के, जिनको बगीचे कहते हैं, सत्तर रुपये या साठ रुपये किलो है। जब इसमें हम थोड़ा तुलसी डाल देते हैं, वो जहाँ उसमें कोई जैस्मिन डाल देते हैं, जहाँ हम लेमन फ्रेम डाल देते हैं, उनका रेट भी इतना का है।
कोई भी फ्लेवर्ड ऐड कर।
मगर पढ़े लिखों को टर्मिनोलॉजी से आप एक हज़ार रुपये किलो, दो हज़ार रुपये किलो इजी बेच सकते हैं। ये सब सिर्फ मार्केटिंग ट्रेंड है, जो टी का चक्कर है, जो टीवी का चक्कर है, क्योंकि जो बड़े बड़े बाग हैं वो पहले ट्रेडिशनल लोगों के पास चाय थी, जैसे चाइनीज़ लोग बनाते थे, इंडियन बनाते थे, इंडोनेशियन बनाते थे, ये लोग पहले ब्लैक टी पीते थे। उसके बाद जब अंग्रेज़ लोग आए, ये जब जब उसके बाद जब ये कमेलिया इसका नाम रखा गया, वो जॉर्ज जोसेफ कमेलिया के नाम से, जो मिशनरी, क्रिश्चियन मिशनरी ये थे, यहाँ आया था, उसके नाम से सतारहवीं सेंचुरी में रखा गया। उसके बाद ये ग्रीन टी का ट्रेंड शुरू हुआ। ग्रीन टी जो मल्टीनेशनल कंपनी के हैंड में है, उनके पास मीडिया है, उनके पास डॉक्टर हैं, उनके पास यूनिवर्सिटी हैं, उनके पास कॉलेजेस हैं, उनके पास सब कुछ है किसी चीज़ को बढ़िया बनाने के लिए, उनके पास सब कुछ है किसी चीज़ को नेगलेक्ट करने के लिए। ये दरअसल यही कमाल है, और चाय का कोई दोष नहीं है, ब्लैक टी का या ग्रीन टी का।
डॉक्टर साहब, चाय के अंदर चीनी मिला के अक्सर पी जाती है, अगर चीनी नहीं मिलाना हो तो हम क्या मिला के पी सकते हैं?
आप उसमें देखिए, चाय में नींबू डाल सकते हैं, अगर नींबू नहीं डालना आप उसमें गुलाब के फूल डाल सकते हैं। अगर गुलाब के फूल नहीं डालने उसमें अगर बाद में आप शक्कर डाल सकते हैं, देसी शक्कर, गुड़ डाल सकते हैं, थोड़ा हल्का उसको कम गर्म रहने के बाद हनी डाल सकते हैं। बहुत चीज़ें हैं जो चाय में हम डालकर पी सकते हैं, उसके गुणों को फ़ायदा ले सकते हैं चाय से। अगर ज़्यादा तेज़ गर्म चाय हो उसमें हनी कभी नहीं डालना, क्योंकि अगर पूरा बॉइलिंग पानी में अगर हम उस उबले हुए पानी में हम अगर वो डालेंगे हनी, तो हनी मर जाएगा। हनी की लाइफ जो है 65 डिग्री सेंटीग्रेड पे रहती है, उसके बाद हनी मर जाता है। उसमें कुछ बैक्टीरिया होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, वो लगातार सांस लेते रहते हैं, वो अगर उसको हम गर्म में ज़्यादा डालेंगे तो मर जाएंगे, तो सिर्फ मीठा रह जाएगा। इसलिए चाय को हम अवॉइड करें, सिर्फ चीनी ना डालें।
जी।
अगर ग्रीन टी है उसमें थोड़ा हम सेंधा सॉल्ट भी डाल सकते हैं, उसमें इलायची उबाल सकते हैं, उसमें लौंग उबाल सकते हैं, अलग अलग चीज़ें हैं, अदरक उबाल सकते हैं, सर्दी का मौसम है, कोई भी चीज़ आप चाहे दालचीनी का चाय पी सकते हैं, जितने भी फ्लेवर आप चाहें उसमें मिक्स करके घर में ही कर सकते हैं। उसमें तुलसी के दो पत्ते डाल सकते हैं, गोटा कोला डाल सकते हैं, उसमें किसी भी चीज़ का, उसमें गुलाब के दो फूल की पत्तियाँ डाल सकते हैं, वो थ्रोट के लिए बहुत यूज़फुल है।
जी।
चाय को ये तो अपने पे डिपेंड करता है, हम चाय से क्या काम लेना है और उसका आनंद कैसे लेना है।
जी।
चाय को में कोई भी फ्लेवर आप डेवलप कर सकते हैं, उसके जिस चीज़ के जैसे यूजेस होते हैं, उबलने के बाद चाय में मिक्स होने के बाद वो वैसे ही काम करती है बॉडी में।
जी। डॉक्टर साहब, दिन में लगभग कितनी मात्रा से ज़्यादा चाय नहीं लेनी चाहिए?
मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ कि एक टीस्पून से ज़्यादा जो चाय पत्ती है वो यूज़ नहीं होनी चाहिए एक आदमी के लिए। आप उसको कितनी दफ़ा लेना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप पाँच बार में भी ले सकते हैं उसे, चार बार में भी ले सकते हैं, तीन बार में भी ले सकते हैं, दो बार में भी ले सकते हैं। अगर एक बार में लेंगे थोड़ा मुश्किल में होगा, टेस्ट ख़राब हो जाएगा, एक बार में ना लें।
क्या ग्रीन टी में दूध मिला करके भी पिया जा सकता है डॉक्टर साहब?
हाँ, दूध मिलाकर पिया जा सकता है, मगर कोशिश किया जाए कि दूध को अलग उबाला जाए, चाय को अलग उबाला जाए, वो अच्छा रहता है।
जी। मतलब दोनों को अलग-अलग उबालने के बाद में मिक्स करके आप ग्रीन टी में दूध डाल करके पी सकते हैं।
हाँ, अगर जब चाय में हम दूध उबालते हैं, वो चाय में चाहे ब्लैक टी है चाहे ग्रीन टी है, उसमें एक नेचुरल एंजाइम्स होते हैं जो दूध के एंजाइमों के साथ एंजाइम्स के साथ थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं, उससे थोड़ा एसिडिटी बनने का खतरा बढ़ जाता है।
जी। ये थे हमारे साथ dr joginder tyger, जिन्होंने हमें ग्रीन टी और ब्लैक टी के बारे में बताया। इन्होंने हमें ये बताया कि जो है ग्रीन टी है वो बिल्कुल ब्लैक टी जैसे ही है, बल्कि ब्लैक टी ज़्यादा बेहतर है ग्रीन टी से।
दो, दोनों ही एंटीऑक्सीडेंट होती हैं, दोनों ही एक जैसे ही गुण है दोनों में।
जी।
बस एक चीज़ का ध्यान रखिए, सिर्फ इसको एक को ब्लैक बोलते हैं, एक को ग्रीन बोलते हैं। ग्रीन टी बहुत मल्टीनेशनल कंपनी की ट्रेड में है, ब्लैक टी साधारण लोगों के पास छोटे छोटे बगीचे हैं उनके पास है। इसमें फ़र्क यही है कि साधारण आदमी हमेशा रुलता रहता है, बड़ा आदमी हमेशा चमकता रहता है।
डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडियो में आने के लिए। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।